आपके पास samsung galaxy a55 है, m55 है या कोई और फ़ोन है, तो आप यहाँ पे फ़ोन की लैंग्वेज को चेंज कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा जर्नल मैनेजमेंट का, आपको इस पे जाना है। लैंग्वेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेना है। अभी तो ये इंग्लिश लैंग्वेज में चल रहा है फ़ोन। ऐड लैंग्वेज पे जाएंगे और यहाँ पे अलग अलग लैंग्वेजेस आ जाएंगी, सेलेक्ट कर लेंगे जिस लैंग्वेज में फ़ोन आप करना चाहते हैं। तो स्क्रॉल करके यहाँ से मैं देख लूँगी। तो मेरे को हिंदी में करना है तो हिंदी में यहाँ पे सर्च मार लूँगी। ये रहा, सेलेक्ट कर लेंगे, डिफ़ॉल्ट कर देंगे। डिफ़ॉल्ट करने के साथ ही ये यहाँ पे आ जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा और बैक कर लेंगे। तो जो लैंग्वेज डिफ़ॉल्ट करेंगे उसी में फ़ोन चलता है आपका। और वापस से वैसे करना है तो देख सकते हैं आप, एरो को आप ध्यान रखेंगे, जो ग्रे, ग्रे कलर की लाइंस हैं इस पर क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे क्या करेंगे आप, इसको टच एंड होल्ड करके ऊपर ले जाके शिफ्ट कर देंगे तो आपकी यहाँ पे फिर से लैंग्वेज चेंज हो जाएगी। देख सकते हैं जो सबसे फर्स्ट नंबर पे रहेगी उसी में लैंग्वेज आपकी चलती है, मतलब फ़ोन चलता है आपका। और कोई लैंग्वेज रिमूव करना तो एडिट पे जाएंगे, लैंग्वेज सेलेक्ट करके रिमूव कर लेंगे। अब जो लैंग्वेज बचेगी उसमें फ़ोन चलेगा। ये तो हो गई फ़ोन के लैंग्वेज की बात। अब यहाँ पे ऐप लैंग्वेज का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे जितने भी गूगल के एप्लीकेशंस होते हैं ना, गूगल क्रोम, गूगल के, तो यहाँ पे जैसे कि आपका यूट्यूब हो गया, आपका गूगल मीट हो गया, जिससे आप वीडियो वगैरह करके क्लासेस वगैरह लेते हैं, इन सब की लैंग्वेजेस को अभी आप चेंज कर सकते हैं सेम तरीके से। जो लैंग्वेज सपोर्ट करती हैं वो सारी देखने को मिल जाएंगी, यानी कि जो आपकी फ़ोन की लैंग्वेजेस सपोर्ट करती है ना, वही सेम एप्लीकेशन की लैंग्वेज सपोर्ट करती है। तो बस लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना। देख सकते हैं गूगल मीट को मैं हमने हिंदी में कर दिया। इसी तरह से गूगल का मैप है, इसको भी हम चेंज कर लेंगे, स्क्रॉल करके देख लेंगे, हिंदी कर दिया इसको भी। इसी तरह से एप्लीकेशन की लैंग्वेज भी हिंदी में कर सकते हैं। अब फ़ोन की तो हो गई है, एप्लीकेशन को जब आप ओपन करेंगे ना तो आपका उसी लैंग्वेज में होगा जिसमें आपने किया है उसको, ठीक है। तो एक बार इसको ऑफ कर लेंगे, दोबारा से ओपन करेंगे। इसको पहले काट के ना रीसेट कर देंगे, उसके बाद ये लैंग्वेज चेंज हो जाएगी। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।